जय हिंद साथियों, PK Pharma Classes YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और pharmacist vacancy आई है और वो है आपकी AIIMS Bhuwaneshwar के अंदर। आप सभी को पता है फार्मा के रिगार्डिंग हर एक video update time to time सबसे पहले हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं और एम्स के अंदर काफ़ी वैकेंसी अभी रिलीज हो रही है। 27 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है आपकी, ठीक है। 27 पोस्ट आपकी एम्स दिल्ली के अंदर है, भुवनेश्वर के अंदर भी आई है अभी, ठीक है, रायपुर छत्तीसगढ़ के अंदर भी आई हुई है, पटना के अंदर भी है। इन काफ़ी एम्स की लगातार वैकेंसी आ रही है और जितने भी एम्स हैं ओवरऑल इंडिया के अंदर उन सभी से वैकेंसी आने वाली है। तो फ्यूचर में और जो वैकेंसी अपडेट अगर आप चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं AIIMS Bhuwaneshwar के अंदर कितनी क्या वैकेंसी है, कौन कौन एलिजिबल है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रखा गया है उन सब के बारे में। तो अभी हमने AIIMS Bhuwaneshwar की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन कर रखी है। जैसे हम इसके रिक्रूटमेंट नोटिस के अंदर जाते हैं तो रिक्रूटमेंट नोटिस के सेक्शन में जाने के बाद में हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होता है और इसमें सबसे पहले जो नंबर वन पे आपको दे रखा है vacancy notice for various group B and C post in AIIMS Bhubaneswar. एक सात दो हज़ार तेईस को ये नोटिस रिलीज किया गया था। इसको हम डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड करने के बाद में आपको इनका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो नज़र आता है। तो आइए इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर देख लेते हैं कितनी क्या वैकेंसी है, कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है, कब से फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे उन सब के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उन सब के बारे में। जैसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख पा रहे हो, यहाँ आपको AIIMS Bhuwaneshwar की जो वैकेंसी है उसके बारे में देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ग्रुप बी और सी की दोनों पोस्ट रखी गई है। एक जुलाई दो हज़ार तेईस को ये वैकेंसी रिलीज की गई थी। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख पा रहे हो, ये आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर रहने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद में इसके बाद में मेनली हम बात करते हैं फार्मासिस्ट की। तो जैसे जैसे नीचे स्क्रॉल करते हुए आते हैं तो हमें पॉइंट नंबर 60 पर फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की पोस्ट देखने को मिलती है। इसके अलावा फार्मासिस्ट केमिस्ट की भी यहाँ पे पोस्ट रिलीज की गई है। फार्मासिस्ट केमिस्ट की अगर बात करें तो नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे एक है। वहीं फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की अगर बात करें तो 27 पोस्ट यहाँ पे रिलीज की गई है। जैसे कि आपको उन्होंने पहले भी बताया, हर एक एम्स के अंदर 27 वैकेंसी यहाँ पे आने वाली है ओवरऑल इंडिया के अंदर। तो उसी सीक्वेंस में AIIMS Bhuwaneshwar के अंदर भी ये वैकेंसी रिलीज की गई है। अब बात आती है कि किस कैटेगरी के अंदर कितनी क्या वैकेंसी है उन सब के बारे में। तो यहाँ पे बात करें एससी की, एससी की चार वैकेंसी है, एसटी की पाँच वैकेंसी है, ओबीसी की नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर बात करें तो नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे काफ़ी कम रखी गई है और वो है तीन। वहीं बात करें ईडब्ल्यूएस की तो दो है और जनरल कैटेगरी यानी यूआर की थर्टीन पोस्टों को यहाँ पे शामिल किया गया है। एक्स सर्विसमैन की यहाँ पे तीन पोस्ट शामिल की गई है, ठीक है। ये आपकी टोटल पोस्ट होगी, टोटल पोस्ट आपकी यहाँ पे ट्वेंटी सेवन रहने वाली है। अब बात आती है कि सर एज कितनी क्या है, उसके अलावा असेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहने क्या रखा गया है।
तो जैसे कि आप सभी को पता है, पिछली जो एम्स के अंदर वैकेंसी आई हुई है अभी फार्मासिस्ट की, तो उनमें डिप्लोमा एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखा गया है, लेकिन अभी एम्स ने बदलाव किया है उनमें भी, और वहाँ पे डिग्री वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल रहने वाले हैं। तो उसी प्रकार अगर बात करें तो यहाँ पे भी आपको डिप्लोमा कैंडिडेट लिखा हुआ है, लेकिन जैसे ही इसके फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट होंगे वो भी हम आपको बताएंगे कब क्या होंगे, ठीक है। तो उस टाइम पर जो अपडेट आएगा तो उसमें आपको डी फार्मा के साथ साथ में बी फार्मा कैंडिडेट भी एलिजिबल मिल जाएंगे। अगर नहीं मिलती हैं तो उसका उस टाइम पर हम वीडियो अपडेट करके आपको बता देंगे क्या करना होगा उन सब के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, फार्मा केमिस्ट की 18 से 27 ईयर, असेंशियल क्वालिफिकेशन के अंदर डिप्लोमा इन फार्मेसी और रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना जरूरी है। डिजायरेबल कंडीशन के अंदर आपका हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है, वैसे डिजायरेबल कंडीशन है ये, ठीक है। फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की अगर बात करें तो 21 से 27 ईयर के कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए, साथ साथ में डिप्लोमा इन फार्मेसी आपका होना चाहिए। एक्सपीरियंस की बात करते हैं, एक्सपीरियंस भी यहाँ पे आपका वो डिजायरेबल रखा गया है, यानी 18 से 27 साल के जो कैंडिडेट हैं वो ये फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल रखे गए हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो ओबीसी और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 3000 है, वहीं एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए चौबीस रुपये एग्जामिनेशन फीस यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। इसके अलावा बात करें एप्लीकेशन कैसे अप्लाई करना है, तो एप्लीकेशन आपके ऑनलाइन इन्वाइट किए गए हैं, ठीक है। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। इसके अलावा एप्लीकेशन फिल करने में कोई दिक्कत आ रही है तो इनको मेल करके भी आप अपनी क्यूरी कर सकते हो। और इसकी कुछ नेशनलिटी इन सब के बारे में दिया हुआ है, यानी इंडिया का कैंडिडेट होना चाहिए, इन सब के बारे में बात आती है एज की, तो एज रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको मिलने वाला है। Age relaxation S C S T को 5 साल का, ओबीसी को 3 ईयर का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है, ठीक है। तो जैसे ओबीसी कैंडिडेट 30 ईयर तक के, एससी एसटी के कैंडिडेट 32 ईयर तक के कैंडिडेट यहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये हो गई बात आपके एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फ़ीस की, इन सब के बारे में। बात आती है अब मोड ऑफ सिलेक्शन की। तो मोड ऑफ सिलेक्शन की अगर बात करें, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होगा, ठीक है। सिलेबस कितना क्या रखा गया वो हमने पहले डिस्कस कर लिया। सिलेबस सबका सेम रहने वाला है, तो इसमें आपका जनरल पार्ट भी रहेगा और 70% आपका फार्मा पार्ट रहेगा। 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क के, और 90 मिनट का आपका पेपर होगा। नेगेटिव मार्किंग आप 0.25 रहने वाली है, ठीक है। और अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो इनवाइट नहीं किए गए हैं, कब से क्या होंगे वो भी हम आपको जैसे कोई अपडेट आती है तो हम आपको बता देंगे। इसी तरह की फार्मा की हर एक अपडेट्स के लिए और एम्स की फ्यूचर में कोई और अपडेट अगर आप चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम सा।